ये देख रहे हैं कि एक हेक्टेयर का ये क्षेत्रफल है और इस क्षेत्रफल में लगभग पौधों को दो गुना तीन मीटर पर लगाया गया है। और जब पौधों को दो गुना तीन मीटर पर लगाया गया है तो एक हेक्टेयर में सोलह सौ सड़सठ पौधा होता है। ये सोलह सौ सड़सठ पौधे हैं और अगर इनको काटा नहीं गया, समय पे इसको तरीका से प्रबंधन नहीं किया गया तो ये बगीचा नहीं, एक प्रोडक्टिव, एक उत्पादक बाग की तरह नहीं आएगा, एक जंगल की तरह आएगा। जिस तरह से जंगल में लकड़ी आपको काम के लायक मिलता है, इस अमरूद के बाग में काम के लायक लकड़ी भी नहीं मिलने जा रहा है। तो बेहतर है कि हमारे किसान सघन बागवानी लगाएँ और सघन बागवानी लगा करके उसका सही तरीके से प्रबंधन करें। ये चार साल, पाँच साल पुराना बगीचा है और इसे लगभग हर सीजन में, हर समय जब भी अनुशंसा रहती है इसकी तो इसको काटा जाता है। काटने के उपरांत इसका प्रबंधन किया जाता है। प्रथम दो वर्षों तक इसको सिर्फ पौधे की संरचना बनाई जाती है। पौधे की संरचना इस प्रकार बनाते हैं कि एक पौधा दूसरे पौधा से सटे नहीं। लगाने के, जैसे हमने जून में पौधा लगाया तो अक्टूबर नवंबर में जब पौधा लगा रहे हैं तो उसको 50 सेंटीमीटर नीचे से एकदम साफ करके रखना है और तीन तना पर आप उसको क्लियर कर लीजिए। तीन तना को फिर आधे भाग में बांटते हुए दो वर्षों तक की संरचना का विकास किया जाता है। संरचना का विकास इस प्रकार से करते हैं कि इसमें ज़्यादा से ज़्यादा इसमें धूप लगे, हवा लगे, हमको अन्य सस्य क्रियाओं को करने में इस लाभ हो, आसानी हो, हम समझ सकें कि किस पौधे में किसकी आवश्यकता है। सघन बागवानी लगाने का मुख्य उद्देश्य यही है कि मैंने मेरा उत्पादन बढ़े और उत्पादन का क्वालिटी आए, ना कि मेरे लिए परेशानी बन जाए। जैसे अभी आप देख रहे हैं कि हमारे यहाँ प्रबंधन किया जा रहा है सघन बागवानी का और इसकी कटाई छटाई की जा रही है। ये ट्रेनिंग प्रूनिंग है। इसको संरचना प्रदान करने के उपरांत जब दो सालों तक लगातार काट काट करके इसको एक खास संरचना प्रदान की गई, जिसमें एक माना जाता है कि इसका जो परिधि है, पौधे का जो ऊपर का परिधि है, छत्रक का है, वो विकास लगभग दो मीटर तक रहे। इस तरह का एक ढाई मीटर भी हो सकता है। हर पौधे का विकास एक प्रकार का नहीं है, लेकिन जो एक स्टैंडर्ड होता है, जो एक मानक माना गया है, वो परिधि दो मीटर होना चाहिए। और इस अमरूद के पौधे का सबसे बड़ा जो खास गुण है, इसी गुण को हमको इसका लाभ उठाना है कि अमरूद में हमेशा करंट सूट पर जो कल्ले आ रहे हैं उन्हीं कल्लों पर फल लगता है। तो उसके लिए हमको इस पर ज़्यादा से ज़्यादा कल्ला सृजन करने का उपयोग कर, का प्रयास करना चाहिए।